NALANDA में अवैध खनन को लेकर दो गुट आपस में भिड़ गए। इस दौरान कुछ लोग हथियार लेकर ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगे, जिससे गांव में अफरा तफरी का माहौल बन गया। लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। इसी बीच ग्रामीणों ने बदमाशों की सारी करतूत कैद कर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह दर्जनों बदमाश हाथों में हथियार लहराते हुए फायरिंग कर रहे हैं। घटना का विरोध करने पर बदमाशों ने एक ग्रामीण के साथ मारपीट भी की। वहीं पुलिस ने फायरिंग की घटना से इनकार किया है, लेकिन वीडियो का वायरल होने के बाद ही पुलिस के सुर भी बदल गए और जांच करने की बात कही। तो आपको बता दें कि NALANDA की वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह बदमाश दिन दहाड़े खुलेआम हथियार लेकर दौड़ रहे हैं और ताबड़तोड़ फायरिंग भी की जा रही है। दहशत का माहौल आप गांव में देख सकते हैं, किस तरह लोग वहां पर जान बचाकर भाग रहे हैं। और गनीमत यह है कि बच्चे भी इसमें शामिल हैं जो अपनी जान बचाने के लिए भाग खड़े हुए। और यही वे अपराधी दूसरे अवैध खनन का मामला है जिसको लेकर दो गुट आपस में भिड़ गए और एक पक्ष के तमाम जो लोग थे वो हाथों में बंदूक लेकर लहराते हुए दूसरे पक्ष के पास गए और कई राउंड फायरिंग भी की। घटना में आप साफ देख सकते हैं किस तरह बच्चे वहां से अपनी जान बचाकर भागते नजर आए। जब इस बात की सूचना पुलिस को दी गई तो पुलिस ने इस मामले को टालने की कोशिश की और कहा कि ऐसी कोई घटना ही नहीं हुई है। लेकिन जैसे ही वीडियो वायरल हुआ वैसे ही पुलिस ने कहा कि इसकी जांच की जा रही है और मामले में कार्रवाई की जाएगी। यानी कि वीडियो वायरल होने के तुरंत बाद पुलिस के सुर भी बदल गए। सरकारी नौकरी में पद और कुर्सी की धीमक अक्सर खबरों में देखने को मिलती है। कुछ ऐसी ही घटना देखने को मिली राजधानी PATNA में, जहां राजेंद्र नगर में एक रेलवे अधिकारी पर अपने कर्मचारियों के साथ गाली गलौज, महिला कर्मियों के साथ छेड़खानी और मारपीट करने का आरोप लगा है। खबर के अनुसार पूर्व मध्य रेलवे के बड़े अधिकारी chief material manager Ravindra Prasad के ऊपर चतुर्थ वर्गीय कर्मचारियों ने आरोप लगाकर रेलवे थाने में मामला दर्ज करा दिया है। वहीं इस मामले में आरोपी रेलवे अधिकारी का गाली गलौज और मारने की धमकी देते हुए एक ऑडियो भी सामने आया है।
मटेरियल मैनेजर हैं, रेलवे के अधिकारी हैं, हाजीपुर में पोस्टिंग है उनका। वो आए दिन जो रूल में नहीं हम लोग का है, अपना कपड़ा धोने के लिए बोलते हैं हमारे स्टाफ को, और अपने फैमिली के जो होता है कपड़ा वो सब धोने के लिए बोलते हैं, जो रूल में नहीं है, जो नियम नहीं है। और हमारे स्टाफ काम से और व्यस्त रहता है, इसलिए वो बोला कि सर ये मेरा काम नहीं है। इसके वजह से वो गाली गलौज कर बहुत अभद्र तरह के बात बोलते हैं और महिला कर्मचारी के साथ में अभद्र व्यवहार टिप्पणी करते हैं।
तो आपको बता दें कि रेलवे अधिकारी जो एक बड़े अधिकारी हैं, रसूख वाले अधिकारी बताए जाते हैं, रेलवे में पदस्थापित हैं, उन पर चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी जो महिला सफाई कर्मी और जो गार्ड होते हैं, उन्होंने आरोप लगाया है कि रेलवे अधिकारी लगातार हमेशा उनके साथ मारपीट करते हैं, गाली गलौज करते हैं और छेड़खानी का भी महिला कर्मियों ने आरोप लगाया है। और इससे संबंधित एक ऑडियो भी वायरल हो रहा है जिसमें अधिकारी की जो तथाकथित आवाज है वायरल हो रही है, जिसमें चतुर्थ वर्गीय कर्मचारियों को गाली गलौज करते सुनाई दे रहे हैं। हालांकि ये आरोप है, इसकी पुष्टि नहीं कर रहे हैं और मामले में दर्ज हो गया है मामला थाने में और आगे की कार्रवाई की जा रही है।